कुंती के साथ बें बुद्र को बताना क्या नाम था भया मुझे समझाना कुंती के साथ बें बुद्र को बताना कुंती के साथ बें बुद्र को बताना कुंती के साथ बें बुद्र को बताना कुंती के साथ बें पुद्र को बताना कुंती के साथ बें पुद्र को बताना कुंती के साथ बें पुद्र को बताना अब मैंने कहा कि आगरा तुम्हें बताओंगा आगरा वहां रस्ता बताए तो मैं तुम्हें संया तक भेजने का मतला से पुत्रों की नाम में बता रहा हूं साथ वेका यह दिश्टर भीव अर्जुन नकोल सहदेव और करेड़ अब शेयर आप सब जहांते हों अब वो साथ बागों सब्वाइक पीशे घारी आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार आप आप बताओं आप आप लो माई वाई तो देख तो मैं आलका ने पगराद़ आप लाएं तो डिटाए अरे वुश्में सुन तो जवाब दों देखो द मैं आद्री के थे जिनने बताई देख़्ेदर फुंति में करणारिक नहीं अपने सुरा के नहीं सांसो पहले लोगा अ कि है आप या आप यह अभी मा बार्त को मा बारत नग्या तो आप कर वादे चाली तो आजिक़ा था कि एचलिए टो पहले तो बोही दो धारी नहीए कि मैं जूटा हो जाएगा या जूटा हो जाएगा या जूटे हो जाएगे बिरेंद्र कि माइक चोड़के मत जाओ और घड़के उताविलों के मत काम करो तो आप पूरा बोल नहीं मुझे बोलतो नहीं आप कहां से आए कुल्टी के मेरी सुनुगा यह भी महाभारत की बात है जब क्रिश्ण को डिवकी ने पैदा किया और पाला था यह सोदा ने लेकिन आस्ता किसी ने नहीं कहा क्रिश्ण को कि तुम दिवकी पुत्र यह कहते हैं कि यह सोदा का बेटा है नंद का बेटा है जब कि देवकी और पुस्दीव का पुत्र था क्रिश्ण इसी प्रिकास से आपकी बास सही है मैं यह नहीं कहा है कि क्या है कि नकुल और सहदेव यह मादुरी के थे और उनको जनम देने के पहले ही पांडम मर गए थे लेकिन पुत्र आज तक सबने यही कहा है और मैं भी कह रहा हूं इसमें भी लिखा है के पांच पुत्र कुंती के थे तो मादुरी के दो उसमें पिर तीन ही रह गए और एक करण जो को और पहला किया ने मेरा सवाल इतना है कि साथवे का नाम बताओ आप अपने नमर पर पूरी बात करिए अपने पर नमर को पूरी बात करिए बीच में कुछ नहीं होगा अब आप यह रहेगा कि बोड़ा आप शह बता के जाए गुंति अब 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 बताओ अब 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 आधाने जिननक आई जो में जो तो तो यहादत दें ताइगर मतलब